यदि आप अपने जीवन में परमेश्वर के कार्य को देखना चाहते हैं तो आपको ये काम बहुत जरूरी है करना।
हर एक जन प्रभु जो डिप्रेस है, चिंता में है, घबराहट, बेचैनी उन्हें है, यीशु मसीह इन सारी बातों से छुटकारा दीजिए।
यदि आप अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं तो हमारे साथ मिलकर प्रार्थना करें और अपने प्रार्थना विनतियों को हमें भेजें। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में कार्य करेंगे। धन्यवाद।
प्रेज द लॉर्ड। दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज rat ki prarthna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि बीती हुई बातों को याद न करें, बल्कि आगे की ओर अपने ध्यान को लगा कर रखें, अपने भविष्य की ओर देखें। हो सकता है आपके जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं हुई हों जिन पर बार-बार आप ध्यान करते हो कि अगर ऐसा मेरे जीवन में नहीं होता तो आज कुछ और होता। अनेक प्रकार की बातें हो सकता है आप सोचते हो उन बीती हुई घटनाओं के विषय में। हो सकता है आपने किसी अपने को खो दिया हो, हो सकता है आप कभी असफल हुए हों, हो सकता है कोई बुरी घटना आपके साथ में हुई हो और आप बार-बार उन्हीं को सोच रहे हैं। इसलिए हो सकता है आप अपने जीवन में आज निराश हैं, दुखी हैं, परेशान हैं, क्योंकि जब आप उन्हें सोचते हैं तो वो चीजें आपको और निराश करती हैं, दुखी करती हैं, परेशान करती हैं। इसलिए परमेश्वर का वचन हमें उत्साहित करता है। क्या कहता है परमेश्वर का वचन? फिलिप्पियों की किताब उसका 3 अध्याय और 13 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार लिखा है।
हे भाइयों, मेरी भावना यह नहीं कि मैं पकड़ चुका हूँ, परंतु केवल यह एक काम करता हूँ कि जो बातें पीछे रह गई हैं उनको भुलाकर आगे की बातों की ओर बढ़ता हुआ निशाने की ओर दौड़ा चला जाता हूँ, ताकि वह इनाम पाऊं जिसके लिए परमेश्वर ने मुझे मसीह यीशु में ऊपर बुलाया है। आमीन।
दोस्तों, यहां पर प्रेरित पौलुस कहते हैं कि हे भाइयों, मेरी यह भावना नहीं मैं पा चुका हूं, नहीं, मेरी यह भावना नहीं है कि मैं पकड़ चुका हूं, बल्कि एक काम मैं करता हूं कि मैं पुरानी बीती हुई बातों को याद नहीं करता हूं और आगे की ओर दौड़ा चला जाता हूं। आगे की ओर, निशाने की ओर, लक्ष्य की ओर, भविष्य की ओर, अपने उद्देश्य की ओर दौड़ा चला जाता हूं। पुरानी बीती हुई बातों को मैं याद नहीं करता, उन्हें मैं भूल जाता हूं, एक तरीके से उन्हें मैं डिलीट कर देता हूं और अपना ध्यान केवल मैं भविष्य की ओर लगा कर रखता हूं, आगे की ओर लगा कर रखता हूं, उस निशाने की ओर लगा कर रखता हूं। परंतु आज हम में से बहुत से भाई बहन हैं जो केवल पीछे ही देखते रहते हैं। हर दिन सुबह शाम वो केवल पीछे देखते हैं, आगे नहीं। मेरे जीवन में ऐसा क्यों हुआ, उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मेरे जीवन में ऐसा क्यों हुआ, इस प्रकार की अनेक बातों को वो सोचते रहते हैं।
परंतु दोस्तों, आज शाम में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि आप भी प्रेरित पौलुस की तरह आगे की ओर दौड़ें, भविष्य की ओर दौड़ें, निशाने की ओर दौड़ें, न कि पीछे की ओर। पीछे की बातों को आप भूल जाएं, उन्हें डिलीट कर दें और आगे की ओर बढ़ते चले जाएं। हम रूत के जीवन में देखते हैं, रूत के जीवन में एक दुखद घटना हुई। जब वो जवान ही थी तो उसका पति मर गया, लेकिन बाइबल कहती है उसने परमेश्वर की शरण ली और अपने जीवन में उसने आगे बढ़ना शुरू किया। अपने जीवन में उसने आगे बढ़ना शुरू किया, वो रुकी नहीं, वहीं पर ठहर नहीं गई। तो उसने फिर अपने जीवन में उस बात को याद नहीं किया कि आखिर मेरे साथ में ऐसा क्यों हुआ, नहीं, बल्कि वो आगे की ओर दौड़ती चली गई, निशाने की ओर दौड़ती चली गई, अपने भविष्य की ओर दौड़ती चली गई और परमेश्वर ने उसका प्रतिफल उसे दिया। यदि आप आशीष पाना चाहते हैं, यदि आप अपने जीवन में परमेश्वर के कार्य को देखना चाहते हैं, तो आपको ये काम बहुत जरूरी है करना कि पीछे की ओर नहीं देखना है, अपनी पुरानी बीती हुई घटनाओं की ओर नहीं देखना है, बल्कि आगे की ओर देखना है। परमेश्वर आपके लिए अद्भुत आश्चर्य कर्मों को करने पर है, परमेश्वर आपके लिए नई कामों को करने पर है, नई-नई बातों को करने पर है। इसलिए आप आगे देखें, भविष्य की ओर देखें। परमेश्वर के पास आपके लिए उत्तम योजनाएं हैं। पीछे न देखें, जो बातें हो गई सो हो गई, उन्हें आप बदल नहीं सकते, लेकिन आप अपने भविष्य को बदल सकते हैं। इसलिए आगे देखें, पीछे नहीं। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सबको जय मसीह की। मेरा नाम अवंतिका है, मैं उत्तर प्रदेश में जौनपुर ज़िले से हूँ और मेरी गवाही ये है कि मुझे बहुत टाइम से टाइफाइड हुआ था, हो रहा था और बार-बार मुझे टाइफाइड हो जा रहा था, आराम नहीं हो रहा था। और मैंने prayer center में कॉल किया, मैंने प्रार्थना करवाई और अभी मैं स्वस्थ हूँ, भली चंगी हूँ। अ, परमेश्वर का दिल से धन्यवाद करती हूँ। pk masih और, अ, अमृता सिस्टर, उनके पूरी टीम को दिल से धन्यवाद करती हूँ और परमेश्वर का भी धन्यवाद करती हूँ। सबको जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज की सुंदर शाम के लिए, और मैं आशा करती हूँ कि आपने प्रभु के वचन को सुनकर आशीष पाई है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान हमारे प्यारे पिता, आपका धन्यवाद करते हैं। सच में आप अच्छे और भले पिता हैं और हम सब की प्रार्थना का उत्तर आप हमेशा देते हैं पिता।
आपका धन्यवाद कि आपने अपना बेटा बेटी हमें बनाया, हमारे गुनाहों को माफ किया, हमें पिता परमेश्वर चुना। मेरे पिता इस बात के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। प्यारे प्रभु, ये जीवन जो तेरी ओर से बहुमूल्य हमें मिला है परमेश्वर प्रभु, इस जीवन में परमेश्वर हम प्रभु अपने चाल चलन, अपने व्यवहार से, अपने जीवन से परमेश्वर तेरे नाम को जो स्वर्ग में पवित्र है, पृथ्वी पर भी उसको पवित्र अपने जीवन के द्वारा ठहरा सके। प्यारे प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे परमेश्वर हर एक बात के लिए, क्योंकि तू कितना भला और अच्छा परमेश्वर है। मेरे प्रभु, आज रात के समय परमेश्वर पिता जितने भी भाई बहन हमारे साथ इस प्रार्थना में शामिल हैं, प्रभु यीशु मसीह उनके मनोरथों को पूरा करें, उनके प्रार्थना का उत्तर दें, उन्हें बीमारियों से आजाद करें, बंधनों से छुटकारा दें और प्रभु उन्हें उन सारी बातों से छुटकारा दें जिसमें प्रभु आज वो जूझ रहे हैं। मेरे खुदावंद, मेरे प्रभु हर एक को आप गले से लगाएं, उनके आंसुओं को पोंछें और इनके दुखों को आनंद में बदलें। धन्यवाद करते प्रभु, आज दिन भर में प्रभु आपने संभाले रखा, सुरक्षित रखा। यदि कोई भी गुनाह गलती आज के दिन भर में हमसे हुई है प्रभु, हम क्षमा मांगते हैं उन गुनाहों के लिए। आप क्षमा कीजिए परमेश्वर पिता, ताकि प्रभु हम तेरे नाम की महिमा को कर सके। प्यारे परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आज के वचन के लिए जिसके द्वारा आपने बातचीत किया। प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ ये वचन प्रैक्टिकली हम सबके जीवनों में काम करे, ये वचन प्रभु बहुत ही ज्यादा अधिकाई से हम सबके जीवनों में कार्य करे। हाँ प्रभु, हर एक जन प्रभु जो तुझ पर विश्वास करता है प्रभु जी, निशाने की ओर दौड़ा चला जाए। प्रभु किसी भी बीती हुई बात, किसी भी बुरी घटना को स्मरण करते हुए प्रभु वो अपना प्रेजेंट और अपना फ्यूचर खराब ना कर सके, वरन प्रभु वो हर एक जन परमेश्वर आगे की ओर, निशाने की ओर, उस इनाम की ओर बढ़ता चला जाए जो तेरी ओर से मिलने वाला है परमेश्वर पिता। मेरे प्रभु, जैसे हमने रूत के जीवन में देखा प्रभु कि वो उसके जीवन में जितने भी दुख थे उन्हें वो छोड़कर, उन्हें भूलकर वो आगे की ओर बढ़ती चली गई और प्रभु वही उसके जीवन में आशीषों को लेकर आया। उसी प्रकार ये भाई, ये बहन, यदि प्रभु इन्होंने खोया है बहुत कुछ प्रभु, ऐसा प्रभु जो ऐसा असहनीय है, परंतु प्रभु तेरा वचन कहता है कि तू अपने लोगों के दुखों को आनंद में बदलेगा। प्रभु तू इनके दुखों को आनंद में बदल और इनके लिए ऐसी योजना तैयार कर प्रभु, ताकि ये अपने उन पुरानी बीती हुई यादों को भुलाकर प्रभु ये आगे निशाने की ओर बढ़ सकें, उस नई योजना के लिए, उस नए प्लान के लिए, उन नए कामों के लिए, उन नई बातों के लिए जो आपके ओर से उनके लिए संजो कर रखी गई हैं प्रभु, उसके लिए आपके लोग आगे बढ़ सके। पिता, आज मैं प्रार्थना करती हूँ कि आज की शाम में हर एक जन प्रभु जो डिप्रेस है, चिंता में है, घबराहट, बेचैनी उन्हें है, यीशु मसीह इन सारी बातों से छुटकारा दीजिए। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, हर प्रकार की नेगेटिविटी को यीशु नासरी के नाम से इनके जीवन से दूर करते हैं। यदि कोई भी जन इस समय दुष्ट आत्मा से ग्रसित है, यीशु नासरी के नाम से दुष्ट आत्मा को हम उनके जीवन से दूर करते हैं। In the name of Jesus. दुष्ट आत्माएं चली जाओ यीशु के नाम से, इनके परिवार, इनके बच्चों को छोड़कर यीशु के नाम से निकलकर चली जाओ। प्यारे प्रभु, जो बीमारियां प्रभु इनके शरीरों में है, यीशु मसीह के नाम से उन बीमारियों से कहते हैं निकलो यीशु नासरी के नाम से। छोटे बच्चों के शरीर से हर एक बीमारी निकल कर चली जाए, नौजवानों के शरीर से हर एक रोग निकल कर चला जाए, हर एक दुर्बलता निकल कर चली जाए, बुजुर्गों के शरीर से हर एक रोग निकल कर चला जाए, हर एक जन, छोटे बच्चे से लेकर बड़े बुजुर्ग प्रभु, हर एक जन अच्छा स्वास्थ्य आप उन्हें दें, ताकि उनके द्वारा, उनके स्वस्थ रहने के द्वारा, उनके हष्ट पुष्ट रहने के द्वारा आपका राज्य इस धरती पर फैले। धन्यवाद प्यारे परमेश्वर, आपने चंगा किया, छुटकारा दिया, हर एक रोग, हर एक दुर्बलता, हर एक कमजोरी, हर एक चोट से तूने छुटकारा दिया। मैं धन्यवाद करती हूँ। हर एक जन को तेरे हाथों में देते हैं प्रभु। विशेष रूप से आज जो भी विनती प्रभु इन्होंने आज की शाम में आपसे मांगी है प्रभु, धन्यवाद, आपने उनके परिवारों में शांति दी, आपने कलेशों से छुटकारा दिया, गलत व्यवहार से छुटकारा दिया, हर एक वो नेगेटिविटी से छुटकारा दिया जो इनके जीवन को खराब कर रही है परमेश्वर। और प्रभु हर एक बीती हुई बात जो इन्हें हर दिन दुखी कर रही है पिता, यीशु मसीह के नाम से इनके जीवनों से निकल कर चली जाए। थैंक यू फादर लॉर्ड, धन्यवाद पिता, आपने इन सारी बातों से छुटकारा दिया, इस बात के लिए धन्यवाद प्रभु। आज रात में अपने लोगों को अच्छी नींद दे प्रभु। जो बुरा सपना वो देखते हैं, गलत गलत विचार आते हैं पिता, डर उन्हें बार बार लगता है, यीशु के नाम से इन बातों से छुटकारा दीजिए और ये निश्चिंत होकर सोएं, नया दिन तेरे साथ में देखें और तेरी महिमा को करे। प्यारे प्रभु, मैं आपका ध-, हृदय से धन्यवाद करती हूँ और जितनी प्रार्थना विनतियां Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम के माध्यम से तेरे लोगों ने भेजी है, धन्यवाद प्यारे प्रभु कि आप उनकी चिंता करते हैं, आप उनके प्रार्थना का उत्तर देते हैं। धन्यवाद पिता, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।